गुड मॉर्निंग गाइस, बात करेंगे आज की मार्केट की। आज की मार्केट में क्या हो सकता है, अगर देखोगे डाउ और नैस्डैक को तो भाई बुरी तरीके से कल पिटाई हुई थी, तीन तीन चार चार परसेंट के आसपास। और क्यों पिटाई हुई है वो तो हमने कल भी डिस्कस किया था, आज भी डिस्कस करेंगे। इस तरीके की मार्केट में जहां पर इस तरीके की चीज़ें चल रही हैं, कैसे अपनी साइकोलॉजी को कंट्रोल करें, आ, किस तरीके से इस फियर से निकलें, तो वो सारी चीज़ें भी डिस्कस होंगी। बहुत सारी एजुकेशनल वीडियो पोस्ट मिल जाती हैं Teligram चैनल पर, तो वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं इसको। यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिल जाता है, आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाते हैं। इसके अलावा I am not civil advisor, जो भी मेरी वीडियो आती है एजुकेशनल पर्पज़ के लिए। और फटाफट से अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बहुत सारी चीज़ें नहीं तो मिस कर दोगे आप। सबसे पहले बात कर लेते हैं डाउ की। तो डाउ देखोगे लगभग 2.79% के आसपास कल गिरा था। इसके अलावा नैस्डैक देखोगे तो 4.68% के आसपास नैस्डैक गिरा था। और अगर आप देखोगे तो क्यों गिर रहा है, इसके दो ही रीज़न हैं। आपको पता है कि भाई जिस तरीके से इन्फ्लेशन बढ़ रही है यूएस के अंदर, और उसकी वजह से आपने देखा होगा आ, कि भाई मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है। और उस इन्फ्लेशन को कम करने के लिए इंटरेस्ट रेट बढ़ा रही है। फेड की मीटिंग जो चल रही है उसमें इंटरेस्ट बढ़ रहे हैं और इन्हें भाई ये इंटरेस्ट 2022 में बढ़ते रहेंगे, ऐसा भाई जो ये जो फेड की मीटिंग में है वहाँ पर कहा जा रहा है। और 2023 और 24 के में भाई इन कह रहे हैं कि भाई कोई भी ऐसी इंक्रीज नहीं होगा जो इंटरेस्ट है वहाँ पे। इंडिया के अंदर भी आप देखोगे महंगाई कम करने के लिए रेपो रेट अभी आरबीआई ने हाइक किया था, उससे पहले भी किया था। तो ये चीज़ें 2022 में देखने को मिलेंगी। 2022 में आपको थोड़ा सा सेल ऑफ इस तरीके से देखने को मिलेगा महंगाई कम करने के लिए, और यही दो रीज़न है। इसके अलावा क्रूड ऑयल आप देखोगे तो क्रूड ऑयल भी आप काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे चल रहा है, 120 130 ऐसे डॉलर प्रति बैरल चल रहा है। और रुपया देखोगे तो वो भी वीक चल रहा है। तो ओवरऑल सेंटिमेंट थोड़े निगेटिव ही हैं। अपने मार्केट के बारे में बात करेंगे कि भाई कहीं जैसे डाउ और नैस्डैक में गिरावट वैसी ही तो नहीं होगी, तो वो सबको डिस्कस कर लेंगे फटाफट से। आ, तो ये तो आप देख सकते हो US stock market tumble after US inflation rates raise to 8.6 percent। तो देख सकते हो इन्फ्लेशन जो रेट है मई में वो 8.6 परसेंट के आसपास है यूएस में। चार्ट पे बात कर लेते हैं फटाफट से टेक्निकली। सबसे पहले साइकोलॉजी के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले तो ये देखो जो इस तरीके की जो गिरावट आ रही है इसमें घबराना नहीं है बिल्कुल भी, ये अपॉर्चुनिटियाँ आ रही हैं। और मैं बता रहा हूँ 2020 में जिस तरीके से अपॉर्चुनिटी आई थी लोग डर गए थे, उसमें तो सडन एकदम से तेज़ी आ गई थी, लोगों को मौका नहीं मिल पाया था, जिन्होंने ले लिया ले लिया। लेकिन यहाँ पे बहुत ही अच्छा मौका है, बिल्कुल भी कोई सडन तेज़ी है नहीं। और यहाँ पे आपका पेशेंस का टेस्ट है, आपकी साइकोलॉजी का टेस्ट है, किस तरीके से आप जो नए नए इन्वेस्टर आए हैं उन्होंने मार्केट भागते हुए देखी थी 2021-22 में, और जब वो एंटर किए थे, लेकिन अभी उन्हें ऐसा लग रहा है यार ये क्या हो गया, ये कैसे क्या हो गया। तो मार्केट में इस तरीके से चलता है, मार्केट हर साल नहीं भागती है और एवरेज आउट करने की कोशिश कर रही है मार्केट। जिस तरीके से भागी थी दुगनी हो गई थी, सात आठ हज़ार रुपये से अठारह हज़ार के आसपास चली गई थी, तो दुगनी से भी ज़्यादा हो गई थी। तो अभी इस साल वो एवरेज आउट करने की कोशिश कर रही है, जो रिटर्न पास्ट में दे दिया उसने उसको। और मुझे लगता है एक कंसोलिडेशन हो सकता है इसी रेंज में पंद्रह हज़ार से लेके सत्रह हज़ार के बीच में इस साल 2022 के। और जो हाई लगा रखे हैं पहले अठारह पाँच सौ के, इससे ज़्यादा हाई लगा, नहीं लगाएगी इस साल। और कंसोलिडेशन दिख रहा है एक मुझे अभी के लिए देखोगे तो नीचे आपको सपोर्ट दिखता है, जो मैंने कल बताई, पूरी एक रेंज बताई थी पंद्रह पाँच सौ पचास से पंद्रह सात सौ के आसपास। तो ये एक रेंज है जहाँ पर ये कंसोलेशन कर सकती है मार्केट। पीछे भी देखोगे तो यहाँ पर काफ़ी दिन कंसोलेशन किया है यहाँ पे, तो ये एक रेंज है और यहाँ पे कंसोलेशन होके फिर ऊपर के ऊपर थोड़ा सा जा सकती है, सत्रह हज़ार के आसपास है जो पहले गई थी। तो इसी रेंज में मुझे लगता है कि भाई ये मार्केट घूमती रहेगी। और इस मार्केट में अभी के लिए तो देखो कोई भी बुल पोजीशन बनानी बेकार ही बात है कि भाई आप कोई आ, कोई एग्रेसिव पोजीशन बना के रख रहे हो बुल स्ट्रेटजी की, तो वो बिल्कुल भी आ, सही नहीं होगी। इसमें तो आप अच्छे स्टॉक को अच्छे प्राइस के आसपास अपने जीटीटी नीचे के लेवल पे लगा के डाल सकते हो और अच्छे प्राइस पे ख़रीद सकते हो, एक दो डिप तीन डिप में, जिस तरीके से डिप वाइज हम लोग ख़रीदारी करते हैं। और इस साल मतलब आपको ऐसे रिटर्न देखने को मिलेंगे और प्रॉफिट तो जब भी आप ऐसा एक दिन बाद दो दिन बाद आपको पाँच परसेंट प्रॉफिट हो जाए दस परसेंट, तो बिल्कुल टाइमली प्रॉफिट बुक करनी है, क्योंकि मार्केट में इस तरीके से चीज़ें चल रही हैं कि कब गिरावट हो जाए पता नहीं चल रहा है। तो ये ओवरऑल मैंने चीज़ें बता दी। साइकोलॉजी को कंट्रोल रख सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। अगर निफ्टी में जाना चाहो तो निफ्टी बीस वगैरह में भी आप जा सकते हो, वहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया वैल्यू आ गई है। तो स्टैगर्ड मैनर में एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी हर जगह चल रही है, तो ऐसी कोई, मैं तो देखो बिल्कुल घबराता नहीं हूँ, आपको पता है, और इसी तरीके से आपको अपनी साइकोलॉजी रखनी है। बिल्कुल भी जो भी स्टॉक आपने ले रखे हैं, आप इमेजिन ये करके रखो कि भाई कोई भी ऐसा नहीं है जिन्होंने भी अगर ख़रीदारी की है इस, इस साल में, उनके पोर्टफोलियो में आपको रिटर्न देखने को मिलेंगे। सारे के सारे जो पोर्टफोलियो होंगे सब में आपको निगेटिव में रिटर्न देखने को मिलेंगे दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट, ट्वेंटी परसेंट के आसपास में। तो ये साल ऐसी तरीके से चलेगा। ऑल दो जिनके पोर्टफोलियो में पहले अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे सौ परसेंट के रिटर्न थे, वो भी नीचे डाउन होके पचास परसेंट चालीस परसेंट देखने को मिलेंगे। तो ये चलता रहता है, ये आपकी टेस्टिंग का टाइम है और जो इस टेस्टिंग में भाई पास हो जाएगा भाई वो तो सक्सेसफुली इन्वेस्टर बनेगा, बट अगेन ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन उसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और जो इसमें भाई लॉसेज बुक कर लेगा तो भाई उसके लिए बहुत ज़्यादा आगे दिक्कतें आएंगी। तो ये चीज़ें बिल्कुल साइकोलॉजी को कंट्रोल रखना है, तो ऐसी गिरावट होती रहती है। और मार्केट की अपनी बात कर लेते हैं तो मुझे ज़्यादा गिरावट नहीं दिखती है। हो सकता है सौ डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट आज देखने को मिले, पर उस तरीके की जैसे अपना डाउ में और नैस्डैक में वैसी गिरावट मुझे नहीं देखने को मिल रही है। और ये मेरे व्यू में पर्सनली हो सकता है भाई सेकेंड हाफ में थोड़ी सी देखने को और ज़्यादा मिले, बट अगेन मेरे जो पर्सनल रिव्यू मैंने बता दिए। और पंद्रह पाँच सौ मुझे काफ़ी तगड़ा सपोर्ट देता है, पंद्रह पाँच सौ पचास से सात सौ के इस रेंज में बिल्कुल कंसोलिडेशन कर सकती है। और यही मेरे व्यू है। बाकी इन the end मर्जी आपकी, पैसा आपका, फाइनेंशियल एडवाइस पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो, सुननी सबकी करनी, अपनी चैनल बनाए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दोस्तों शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।